देखिए आज मैं आपके सामने बेसिकली क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर को थ्री डायमेंशन में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आज मैं थोड़ा अलग मेथड अप्लाई कर रहा हूँ ताकि आपको क्लियर समझ में आए कि आखिर ये है क्या, आप इसको किस तरीके से समझ सकते हैं, उसी को समझाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखें इस चीज़ को, तो यहाँ पे मैंने एक अरेंजमेंट बनाया जो टू डायमेंशन में आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे मैं पहले बता चुका हूँ टू डी में कि अगर आप मान लीजिए इसी के अंदर आप अगर इसको इसके इस एट सेंट्रल को सेंट्रल एटम मान लें, इसको मानने के बाद मान लीजिए आप इस तरह से इसको लेते हैं, मैं फॉर एग्जांपल ले रहा हूँ, देखिए अगर हम इसको यहाँ पे इसको सेंट्रल एटम मान लें फॉर एग्जांपल, इससे कितने एटम टच कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हम तकरीबन यहाँ पे इसको इसके चार एटम टच कर रहे हैं। मैं कलरफुल कर रहा हूँ ताकि कलर से आप पहचान सकें। येलो कलर लिया है मैंने यहाँ पे, जैसा कि आप देख रहे हैं ये चार एटम टच कर रहा है। इसी को हम यहाँ पे कह सकते हैं कि two dimension it is act as square planar complexes. और इसको आप लाइन से भी मिला सकते हैं इस तरीके से। अगर मैं इसके सेंटर पॉइंट को इससे मिला दूँ या इसके सेंटर पॉइंट को मैं इससे मिला देता हूँ, चलिए रेड कलर से लेता हूँ ताकि समझ में आपको आ जाएगा। तो ये सेंटर पॉइंट्स पे आने के बाद that is called square close packing structure in two dimension में आता है ये। और इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा ये भी देखना पड़ेगा आपको। इसी को हमने कहा यहाँ पे, यहाँ पे कहते हैं that is called two dimension में square close packing structure, square close packing structure के नाम देते हैं। सिमिलरली अगर आप इधर आएँ, एक्चुअली मैं बता दूँ आपको एक और बात इसमें ख़ास बात कि मैं इसको मानता हूँ, ये एक है, ये एक लाइन है, ये एक पॉइंट है, that is termed as it is always known as a, इसको हम ए मानते हैं, ये भी ए है, एक ही, एक ही टाइप का लेयर है क्योंकि इस उसके नीचे प्रेजेंट है, हम ऐसे उसको देख सकते हैं। लेकिन जब आप इस पे आएंगे, अब जैसे आप ए बी टाइप में आना चाहते हैं, अलग अरेंजमेंट जो दिखाता हूँ आपको, अभी मैं टू डी में बात कर रहा हूँ, फिर थ्री डी में आऊँगा। इसमें देखिए एक ख़ास बात देखिए ज़रा सा इसको, अगर हम इसको देखिए, इसी को कहते हैं, देखिए इसमें अंदर अगर हम चेक करें तो यहाँ पे ये पहला लेयर जो दिख रहा है आपको, फर्स्ट लेयर, इसको हम अगर ए लेयर मानते हैं, सेकंड लेयर को बी, because हम उसके जस्ट नीचे नहीं बल्कि दोनों के बीच में हमने डाल, डालने की कोशिश की है इसको। तो ऐसे कंडीशन में दैट इज़ कॉल्ड, इसे हम कहते हैं ए लेयर, इसे कहते हैं हम बी लेयर। तो अरेंजमेंट हम ए बी लेयर टाइप का पा सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। अगर नेक्स्ट वाला वही अगर देखें आप तो ये भी आप इसको भी ले सकते हैं, that is also known as a leyer. तो ये अरेंजमेंट हमारा टू डायमेंशन में दिखाई दे रहा है आपको, दैट इज़ कॉल्ड, इसको हम ए लेयर मान सकते हैं। तो ये ए बी ए बी टाइप का अरेंजमेंट मिला। अगर इसमें सेंट्रल एटम को अगर हम ऐसा लें, इसी के अंदर सेंट्रल एटम को अगर हम ऐसा ले लें, इसको सेंटर मान लें, फॉर एग्जांपल मैंने इसे सेंट्रल एटम ले लिया है, इसे सेंट्रल एटम। अब इससे अटैच एटम अगर आप चेक करें तो क्या क्या नज़र आ रहा है आपको, देखिए एक तो ये नज़र आ रहा है आपको, एक एटम ये है, दूसरा एटम आपको ये नज़र आ रहा होगा देखिए, और तीसरा एटम आपको ये नज़र आ रहा है।
जो टच कर रहा है इसको, ये नज़र आ रहा है आपको और ये भी नज़र आ रहा है। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सिक्स एटम ज्वाइन कर रहे हैं। इसके देखिए इस तरह से हम इसमें चेक करें तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा। कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब होता है कि नंबर ऑफ एटम्स कितने टच करते हैं, तो यहाँ पे फोर नज़र आएगा। सेम एज अगर यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे हेक्सागन फॉर्म हो रहा है। हेक्सागन को ड्रॉ भी कर सकते हैं, इस तरह से देख सकते हैं। यहाँ से देखिए आपको हेक्सागन दिख रहा होगा, सेंटर सेंटर हम टच कर रहे हैं, मिला रहे हैं इसको। ये देखिए हेक्सागन आपको नज़र आएगा। ये देखिए मैं हेक्सागन दिखा रहा हूँ आपको, क्या आप इसको हेक्सागन कह सकते हैं। तो टू डायमेंशन में इसको हम Hexagonal close pack structure भी कहते हैं, Hexagonal close packed structure कहा जाता है। अगर हम कोऑर्डिनेशन नंबर की बात करें तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, जाहिर सी बात है इसमें भी देखिए सिक्स एटम टच कर रहे हैं इसमें, तो कोऑर्डिनेशन नंबर आप यहाँ पे ले सकते हैं इसका इक्वल टू सिक्स हो जाएगा यहाँ पे। इस तरह से हम टू डायमेंशन में देख रहे थे। अब हम इसमें ख़ास बात क्या ध्यान देना है हमें, देखिए मैं दिखाता हूँ आपको एक चीज़। यहाँ पे कुछ खाली जगह मिल रहा है, ये ब्लैंक स्पेस में जो डार्क कर रहा हूँ, देखिए शेड कर रहा हूँ इसको, दैट इज़ स्क्वायर फॉर्म में आपको वॉइड मिल रहा है, that is called void. The blank space between, यहाँ देखिए ये भी वॉइड नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पे, यहाँ भी ट्रायंगुलर वॉइड एक ऊपर एक नीचे नज़र आएगा आपको, तो दैट इज़ कॉल्ड वॉइड कहलाता है। This one is known as a void. थोड़ा सा वॉइड को समझेंगे तभी हम थ्री डायमेंशन को समझ पाएंगे, उसके स्ट्रक्चर को समझ पाएंगे। तो वॉइड होता क्या है, सिंपल सी बात, द गैप या space around the three dimension crystal lattice. तो अब वॉइड को ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, वॉइड होगा क्या आपके लिए, स्पेस अराउंड crystal lattice. तो यहाँ पे अगर देखें तो ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, तो इसे हम कहते हैं triangular void. This part is known as a triangular void कहलाता है। अगर हम इस पार्ट को कहें that is called triangular void कहलाएगा ये ट्रायंगुलर, हम ट्रायंगुलर वॉइड के नाम से जानेंगे इसको। लेकिन अब अगर हम 3D में आते हैं तो 3D में क्या होता है, 3D में जब आप आएंगे इसमें तो प्रॉब्लम ये आएगी कि इसमें इसके ऊपर ही आप एटम प्लेस करेंगे। जब इसके ऊपर एटम प्लेस करेंगे तो that is become three dimension, क्योंकि अभी आप एक्स अगर ज़्यादा देखें, आप यहाँ पे एक चीज़ और समझ सकते हैं, यहाँ हमने एक एक्सिस लिया, देखिए मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने एक एक्सिस यहाँ लिया है, that is called Y axis, that is called X axis, आपको दिख रहा होगा। सेम एज यहाँ पे देखिए तो आपने यहाँ पे एक्स एक्सिस लिया है, यहाँ पे आपने वाई एक्सिस लिया है। इसी तरीके से आप अगर आगे जाते हैं तो पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम अब इसमें थ्री डायमेंशन स्ट्रक्चर कैसे बनेगा देखिए। अगर हमारे पास यही एटम प्रेजेंट है, अगर इसके ऊपर अगर हम एक एटम प्लेस कर दें ट्रायंगुलर वॉइड के ऊपर, एक नया वॉइड जनरेट होता है जिसका नाम होता है Tetrahedral Voids. तो मैं अलग से समझाता हूँ Tetrahedral Voids क्या। मान लीजिए मेरे पास एक दो और ये तीन एटम प्रेजेंट हैं। अगर तीनों को मैं ज्वाइंट करता हूँ that is called triangular void बन गया। अगर इस वॉइड को कवर करने के लिए हम एक एटम, एक रिंग और ऊपर रख दें इसके ऊपर, पूरा कवर करने की कोशिश, पूरा कवर करने के लिए, उसके बाद भी इसके अंदर जो वॉइड स्पेस होगा दैट स्पेस इज कॉल्ड, इसी स्पेस का नाम होता है दैट स्पेस जो भी ऑलरेडी बचा हुआ है इसके अंदर, नीचे से अगर आप देखना चाहें देख सकते हैं, that void is called tetrahedral void कहलाता है। Tetra, when triangular void is covered by the another atom that is called tetrahedral void कहलाएगा आपको, हेड्रल वॉइड कहेंगे इसको। शॉर्ट फॉर्म में इसको हम टी एच से लिख देते हैं, डिनोट कर देते हैं T H, T H small T और स्मॉल एच लेते हैं साथ में। इस तरह से आप Tetrahedral वॉइड को समझ सकते हैं। सिमिलरली अगर हम एक वॉइड की और बात करें, वो वॉइड क्या होगा देखिए, अगर मान लीजिए मेरे पास एक, दो और ये तीन एटम प्रेजेंट है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, ये, ये ट्रायंगुलर वॉइड है। अगर आप इस वॉइड की जगह पे अगर आप चाहें तो यहाँ पे अगर आप इस वॉइड को शेयर करते हैं तीन अदर एटम के साथ, उसमें Tetrahedral में आपने पूरा कवर कर दिया था, इस पर तीन अलग एटम से आप इसको शेयर करना शुरू कर दें, ऐसे कवर कर लिया आपने, उसके बावजूद भी इसके अंदर वॉइड प्रेजेंट होगा, that such void is known as, इसी का नाम रखा जाता है, दैट इज कॉल्ड, इस वॉइड को कहते हैं ऑक्टाहेड्रल वॉइड, इसको आप लिख सकते हैं ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड जो बनता है आपका, वो बनता है बेसिकली, इसको रिप्रेजेंट करते हैं ओ एच से लिखते हैं ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो इसका मतलब आप देख रहे हैं कि जब तीन ट्रायंगल कवर ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पे आपको एक ट्रायंगुलर वॉइड मिलेगा। ट्रायंगुलर वॉइड को अगर तीन अलग एटम से थ्री डायमेंशन में जेड एक्सिस पे आने के बाद, ऊपर आने के बाद अगर आप उसे शेयर करते हैं, that is called octahedral void. ये वॉइड हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है जब हम थ्री डायमेंशन में एंटर करते हैं। चलिए अब हम आगे आते हैं, आगे हम आगे डिस्कस करेंगे आपसे। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, थ्री डायमेंशन में दो तरह का स्ट्रक्चर होता है। फर्स्ट पार्ट इज कॉल्ड, हम बात करते हैं that is called H C P structure. H C P के बारे में डिस्कस करेंगे। एच सी पी के लिए पहले हमें एच सी पी ड्रॉ करना पड़ेगा। देखिए एच सी पी ड्रॉ कैसे करते हैं कि मान लीजिए हमारे पास, ये देखिए मेरे पास हेक्सागन मैं बनाता हूँ एक, ये हेक्सागन है, यूनिट सेल होता है इसका हेक्सागन का एक, देख रहे हैं आप इसको, दूसरा देख देखिए मैं कोशिश कर रहा हूँ बट ये प्रॉपर हेक्सागन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। चलिए ठीक है, उससे पहले हम एच सी पी को समझते हैं होता क्या है। जब आप थ्री डायमेंशन में आते हैं, आने का मतलब ये कहता है देखिए कि अगर आपके पास मान लीजिए एक एटम यहाँ प्रेजेंट है एक लेयर का सिंपल, और उसके बाद अगर मान लीजिए तीन अदर एटम आपको और मिलते हैं, ये हुआ आपका बी लेयर, फिर अगेन आपके पास यहाँ पे एक ए लेयर, अगर ऐसा अरेंजमेंट मिलता है आपको, मतलब कहने का मकसद यहाँ पे है कि आपको एक तो मिलता है ए लेयर, दूसरा मिलता है बी लेयर, फिर मिलेगा आपको ए लेयर, फिर मिलेगा आपको बी लेयर। ऐसा अरेंजमेंट अगर रिपीटेटिव अरेंजमेंट अगर प्रेजेंट होता है किसी भी थ्री डायमेंशन लैटिस के अंदर, दैट इज कॉल्ड, इसको हम ए लेयर लिख देते हैं, that is A layer, that is B layer, फिर अगेन देखिए ए लेयर। कहता है देखिए व्हेन ए लेयर, अगर आप इस ए लेयर को कवर कर दें अगर आप बी लेयर के साथ, दैट ए लेयर कवर्ड, तो आप जानते हैं there is a formation of tetrahedral void is formed. Again this tetrahedral void, जब दोनों मिलेंगे तो what is the formation, जब इसको दोनों को मिलाएंगे तो क्या बनेगा, मतलब इस पर कवर करेंगे आप, that is called A B is combined together to each other, that is called tetrahedral void is formed. This void is again covered by this A layer. Such type of repeating layer is A B A B type of layers, मतलब A B, A B, A B type of layers are present, are present in 3D. Such type of arrangement is called hexagonal close packing structure कहलाता है। अब इसी को मैं हेक्सागोनल की यूनिट सेल के अंदर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए अभी समझते हैं इसको। मान लीजिए मेरे पास एक एटम ये कॉर्नर पे प्रेजेंट है, ये कॉर्नर, ये भी कॉर्नर से प्रेजेंट होंगे, एक इसके सेंटर पे यहाँ पे, एक इसके सेंटर पे यहाँ पे, और तीन इसके बॉडी सेंटर्ड पे होता है इस तरह से। देखिए ऐसे, और ये देखिए सॉरी, और एक आपका इस तरह से, तीन आपको यहाँ बॉडी पे होगा इसके इस तरह से। तो आप देख सकते हैं ये वाला कॉर्नर्स पे है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा दिस इज इन कॉर्नर्स। ये वाला देखिए कॉर्नर्स का आइटम प्रेजेंट है आपके पास, ये वाला फेस पे है आपको दिख रहा है, ये वाला बॉडी पे प्रेजेंट है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए अगर हम नंबर ऑफ एटम यूनिट से निकालें हेक्सागोनल में, तो आप देखिए कॉर्नर्स पे कितने हो गए, सिक्स, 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 ट्वेल्व कॉर्नर पे हो गए। तो हम इस तरह से नंबर ऑफ एटम निकाल सकते हैं। हाँ, तो हम लोग नंबर ऑफ एटम निकालते हैं इसका, देखते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका नंबर ऑफ एटम कैसे निकलेगा इस यूनिट सेल के अंदर। याद रखना पड़ेगा आपको ये, ये जो है आपका तीन तो नीचे और तीन ऊपर, मेरे कहने का मतलब ये कितना पार्ट कंट्रीब्यूट करेगा, तो आप देख सकते हैं ये तकरीबन one by six part corner वाले एटम कंट्रीब्यूट करेंगे। बिकॉज कैसे करेंगे देखिए, आप यहाँ पे अगर आप ड्रॉ कर सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं, देखिए इस तरीके से। यहाँ पे देखिए एक यूनिट सेल इधर आ गया, दूसरा यहाँ नंबर पे आ गया, और तीसरा देखिए यहाँ आ गया। तो तीन नीचे और तीन ऊपर थ्री डायमेंशन में जाएंगे तो थ्री थ्री या सिक्स, मतलब ये एक एटम सिक्स यूनिट सेल को कवर कर रहे हैं, तो वन बाई सिक्स पार्ट। ये वाला एटम हाफ पार्ट कंट्रीब्यूट करेगा, वन बाई टू फेस वाला पार्ट, और ये थ्री का थ्री पूरे एटम नज़र आएंगे। इस तरह से आप z इक्वल टू निकाल सकते हैं, z इक्वल टू आप कर सकते हैं ट्वेल्व इंटू one by six plus face पे आपका टू एटम, तो two into one by two plus आप देख सकते हैं इसमें थ्री एटम आपके पूरे बॉडी प्रेजेंट है, that is equal to, that is equal to आप देख सकते हैं टोटल आप कैलकुलेट करेंगे आपको सिक्स एटम मिलेंगे एक यूनिट सेल में, मतलब सिक्स एटम के बराबर area inside the unit cell आपको प्रेजेंट मिलेगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो A B A B type पे कर रहा था, कह रहा था, बता रहा था आपको, आप वही चीज़ यहाँ भी देख सकते हैं। अगर हम इस वाले को अगर हम ए एटम मान लें, इस वाले को हम मान लें बी एटम मान लें, इस वाले को फिर हम ए एटम मान लें, सेम एज ए इसके ट्रायंगुलर वॉइड पे कवर करेगा, Tetrahedral वॉइड फॉर्म करेगा, फिर बी ए की तरफ, इसका मतलब इसके अंदर भी आपको ए बी ए, ए और यहाँ पे आप बी और यहाँ पे आपका A type of layer, A B A B type of layer नजर, that is called hexagonal close packing structure होता है। इस दूसरी बात इसकी पैकिंग एफिशिएंसी की बात कीजिए, पैकिंग एफिशिएंसी मतलब कितना परसेंट एरिया ऑक्यूपाइड करते हैं, तो ये जान लीजिए चाहे वो एच सी पी हो, चाहे वो आपका सी सी पी हो, चाहे वो आपका एफ सी सी हो, सब में कंडीशन क्या होता है, सेवेंटी फोर परसेंट एरिया जो है इसका ऑक्यूपाई करते हैं। भले इसके यूनिट सेल डिफर करते हैं एक दूसरे से, बट ये सेवेंटी फोर परसेंट एरिया ऑक्यूपाई करेंगे। इस तरह से आप A B A B type of arrangement जब थ्री डायमेंशन में मिलेगा आपको, that is called S C P layer कहलाएगा। इसके नेक्स्ट पार्ट में हम आते हैं, next part is called the second important part है थ्री डायमेंशन में, वो कहलाता है सी सी पी या एफ सी सी अरेंजमेंट क्या होता है। सी सी पी एफ सी सी सब सेम होता है, एच सी पी परसेंटेज की बात करें सेम, बट अरेंजमेंट थोड़ा फ़र्क है। इसमें कहते हैं देखिए, अगर मान लीजिए आपके पास, मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे ये आपका ए लेयर था, ये देखिए आपके पास ये तीन एटम प्रेजेंट है, ज्वाइंट है इस तरीके से। ज़रा गौर से समझ, इसमें थोड़ा समझना पड़ता है, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है, थ्री डायमेंशन सोचना पड़ेगा थोड़ा सा आपको। और एन सी ई आर टी में काफ़ी अच्छा दिया है, उसको भी अगर आप अच्छे से पढ़ें समझें तो समझ जाएंगे। वॉइड्स को, वॉइड्स को समझना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद आपके पास देखिए, अगर आप देखें तो अरेंजमेंट में बड़ा फ़र्क नज़र आ रहा है। देखिए अगर आप इस वाले की बात करें तो आप पाएंगे देखिए ये डायरेक्शन में समझ में आ जाएगा, ये देखिए ट्रायंगुलर अलग नज़र आ रहा है, इसका डायरेक्शन अलग नज़र आ रहा है। तो ये आपका ये एक लेयर होगा, ये आपका बी लेयर होगा, ये आपका सी लेयर होगा। इसको सी कर देते हैं, इसको हम ए कहते हैं, इसको कह देते हैं मान लीजिए बी कहते हैं, इसको सी, फिर अगेन हम इसको ए कहेंगे। अगर एक ए लेयर प्रेजेंट हो, ऐसे नहीं समझे, इसको तरह का समझते हैं। देखिए अगर हम मान लीजिए आपका बी और सी लेयर को अगर आप कंबाइन करते हैं, when B and C layer both are combined together to each other, वैसे कंबाइन किया जाए तो क्या होगा बी और सी को, आप बताइए क्या होगा। जब बी और सी को कवर करेंगे तो what happen, अभी आपने पढ़ा there is a octahedral void is formed.
बिकॉज तीनों जब मिलेंगे आपस में तो अल्टीमेटली बी और सी Octahedral void फॉर्म करेंगे। This octahedral void is covered by a layer. There is ABC ABC type of repeating units are present inside the lattice, that is called CCP और FCC कहलाता है। ये ध्यान में रखना है आपको। तो आप ये कह सकते हैं अगर A B C, A B C types of layers present in such condition there is a three dimension lattice में वो Cubical close packing FCC बनता है। अभी मैं दिखाता हूँ आपके FCC में सारी चीज़ समझ में आएगा। अभी FCC क्यों कह रहा हूँ देखिए, FCC में आपको ABC तीनों दिखा देता हूँ, फिर ABC, फिर अगेन ABC, ABC मिलता रहेगा। That's such layering is called CCP। उसके लिए देखिए मैं एक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ आपके लिए। जैसे ये मेरे पास है, देखिए एक क्यूब बनाया मैंने, ये क्यूब बनाया है, ये क्यूब है हमारे पास। तो क्यूब को अगर आप देखें तो पहले हम इसे FCC बनाएंगे। कैसे बनाएंगे ये देखिए, हमारे पास क्यूबिकल स्ट्रक्चर है, ये क्यूबिकल स्ट्रक्चर है। कोशिश कर रहा हूँ शायद आपको अच्छा लगे। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, कॉर्नर्स वाले एटम ले लिए मैंने सारे। अब हम जानते हैं कि हमारा फेस सेंटर्ड की मैं बात कर रहा हूँ, फेस सेंटर्ड को CCP मान के चल रहा हूँ। अब हम देखते हैं इसको, देखिए अगर मैं लेता हूँ रेड में लेता हूँ, फेस पे जो एटम, एक फेस, दूसरा फेस, टोटल ये क्यूब में कितने फेस होते हैं तो सिक्स फेसेस होते हैं, याद रखना है इसको, सिक्स फेसेस। एक फ्रंट का ये फेस हो गया, एक इसके पीछे बैक का ये फेस हो गया। तो अगर आप एक लाइन ड्रॉ करें यहाँ पे, देखिए लाइन बड़ा अच्छा ड्रॉ करेंगे समझ में आएगा आपको। देखिए अगर मान लीजिए मैं इसको मान लूँ ए टाइप ग्रीन वाले एटम को, और देखिए इसको और इस इसको इससे मिला दिया मैंने, और, और अगर मैं इसको इससे मिला दूँ और इसको इससे मिला दूँ, तो इसको तो आप कहेंगे दैट इज़, ये, ये तो हो गया आपका। इसको देखिए अगर मैं इसको मिला दूँ इससे, क्योंकि एटम देखिए दूर दूर नहीं, काफ़ी करीब करीब होते हैं, या हम लोग दिखाते हैं यहाँ पे कि दूर दूर है, बट दूर दूर होते नहीं। तो ऐसे कंडीशन में आपका ये इससे मिल जाएगा, ये इससे मिल जाएगा, तो आप इसको क्या कौन सा लेयर कहेंगे, इसको कौन सा लेयर कहेंगे। तो यहाँ पे आप इसको रिप्रेजेंट ऐसे कर सकते हैं कि that is called A layer, that is called B layer, that is called C layer. देखिए तो ए ये बी और सी कंबाइन करेगा, that is formation of octahedral void. Then A B C A B C type of repeating units are present inside the lattice, that is called Cubical close packing structure. तो जाहिर सी बात यहाँ पे एक नया कंसेप्ट आया है वॉइड का, Octahedral Voids, Tetrahedral Voids, इस तरह से आप देख सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आप समझे, समझ पाए होंगे इसको। इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं कि C C P, F C C या H C P three dimension में कैसा बन सकता है। इसको और भी बेहतर तरीके से आप सोच सकते हैं और डायग्राम बनाने के बाद आपको ज़्यादा समझ में आएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगे, अच्छा लगा होगा। आप ज़रूर देखें और समझने की कोशिश करें। Thank you.